Pharma company Lupin lupin ने तिमाही नतीजों को ऐलान कर दिया है। नतीजों के साथ कंपनी ने शेयरहोल्डर्स को डिविडेंड का ऐलान किया है। एक्सचेंज फाइलिंग में कंपनी ने कहा है कि वित्त वर्ष 2024 की चौथी तिमाही में कंपनी का मुनाफा साल दर साल बावन दशमलव चार फीसदी बढ़कर तीन सौ उनसठ दशमलव चार करोड़ रुपये पर पहुंच गया है, जो एक साल पहले इस तिमाही में दो सौ पैंतीस दशमलव नौ करोड़ रुपये पर था। कंपनी की आय में साल दर साल बारह फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है, जो 4,430 करोड़ रुपये से बढ़कर 5,960.7 करोड़ रुपये पर पहुंच गई है। मार्च में समाप्त तिमाही में कंपनी का ईबीआईटीडीए बढ़कर नौ सौ छियानवे दशमलव आठ करोड़ रुपये पर पहुंच गया है। एक साल पहले इस तिमाही में कंपनी का ईबीआईटीडीए पाँच सौ सतहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपये पर था। ल्यूपिन का एबिडा मार्जिन साल दर साल तेरह फीसदी से बढ़कर बीस दशमलव एक फीसदी हो गया है। नतीजों के साथ कंपनी ने शेयरहोल्डर्स को आठ प्रति शेयर के डिविडेंड का ऐलान किया है। कंपनी की डिविडेंड ट्रैक रिपोर्ट अच्छी है और पिछले पाँच सालों से कंपनी ने लगातार डिविडेंड घोषित किया है। इससे पहले मार्च 2023 में कंपनी ने शेयरहोल्डर्स के लिए चार रुपये के फाइनल डिविडेंड का ऐलान किया था, जबकि मार्च 2022 में चार रुपये का डिविडेंड दिया था। सोमवार को कंपनी का शेयर एक दशमलव सात एक फीसदी की तेजी के साथ एक हजार छह सौ तिरासी दशमलव एक शून्य रुपये पर बंद हुआ। शेयर का बावन वीक हाई एक हजार सात सौ चार दशमलव दो पाँच रुपये है और पिछले एक साल में कंपनी के शेयर में एक सौ उनतीस दशमलव सात छह फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है।